हेलो दोस्तों, Job Profile यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यदि आप gujrat में नौकरी करना चाहते हैं, चाहे gujrat का कोई भी शहर हो, Ahemdabad हो, surat हो, sanan GIDC या जो भी शहर है, उसमें अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो आपको जॉब मिल जाएगी। वो भी प्राइवेट नौकरी। बहुत सारे पोस्ट है जिस पर आपको जॉब मिल सकती है। Helper, courier boy, manager, salesman, marketer, accountant, engineer, driver और उसके बाद गार्ड, मॉल में काम करना चाहते हो वो भी हो जाएगा। Call centre, writing job, online work, काम के दौरान यहाँ पर क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा, सभी जानकारी आपको देंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको कौन से पोस्ट की जॉब चाहिए और gujrat में किस जगह पर चाहिए, कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको सभी जानकारी दे देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग पोस्ट है जिस पर Job vacancy आई हुई है। अगर यहाँ पोस्ट के नाम की बात करें तो यहाँ पर आपको helper, courier boy, manager, salesman, marketer, accountant, कुछ ऐसे पोस्ट है जिसके लिए डिग्री अनिवार्य है। जैसे कि अगर आप अकाउंटेंट बनना चाहते हैं तो आपके पास अकाउंट की डिग्री होनी चाहिए, अकाउंटेंट की। साथ ही यहाँ पर इंजीनियर के लिए जैसे डिप्लोमा इंजीनियर है, आईटीआई है या बीटेक है तो उसकी डिग्री आपके पास होनी चाहिए। ड्राइवर के लिए यहाँ पर योग्यता तो नहीं मांगी गई है, लेकिन आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस अनिवार्य है। गार्ड के लिए कोई भी योग्यता नहीं मांगी गई है। मॉल में अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपको 10वीं पास होना चाहिए। कॉल सेंटर में काम करने के लिए आपके पास डिग्री की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपके बोलने का तरीका जो है वो अच्छा होना चाहिए। साथ ही राइटिंग जॉब कर सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे कॉलेज स्टूडेंट होते हैं जिसके असाइनमेंट वगैरह लिखने का काम होता है तो वो लोग खुद नहीं लिखते, तो आप वो काम कर सकते हैं। ऑनलाइन काम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर काम के दौरान क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलेगा वो आप यहाँ पर देख लीजिए। तो आपको रहने के लिए रूम दिया जाएगा, खाना फ्री दिया जाएगा, दिन में 3 बार चाय की फ्री सुविधा मिलेगी। देखिए यहाँ पर कुछ ऐसी सुविधाएँ हैं जो दोस्तों आपको नहीं मिलेगी किसी किसी पोस्ट पे, तो उसके लिए आपको पैसे दिए जाएंगे, ठीक है। महीने में आपको 4 छुट्टी दी जाएगी, अगर आप छुट्टी नहीं लेने लेते हैं तो उसका आपको एक्स्ट्रा पैसा दिया जाएगा। लेकिन कुछ ऐसे पोस्ट जहां पर छुट्टी अनिवार्य है, यानी कि आपको संडे को क्लोजिंग रहेगा, तो इसलिए वहां पर छुट्टी तो आपको होगी ही। अब बात करते हैं कि सैलरी कितनी मिलेगी और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगेंगे, कैसे आपको कांटेक्ट करना है, वो जानकारी भी आपको देने वाले हैं आगे वीडियो में। तो देखिए यहाँ पर काम करने वाले लोगों को कितनी सैलरी मिलेगी, तो हेल्पर का पंद्रह हज़ार रुपये, कुरियर बॉय बीस हज़ार, सेल्स मैनेजर तीस हज़ार, मार्केटर है अठारह हज़ार रुपये, गार्ड की सैलरी पंद्रह हज़ार रुपये, कॉल सेंटर पर अगर आप जॉब करते हैं तो बारह हज़ार रुपये आपकी सैलरी होने वाली है। अब बात करते हैं काम से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट बात, जो कि यहाँ पर सुबह दस बजे से छः बजे तक काम का ड्यूटी होगा, यानी कि टोटल आठ घंटे की ड्यूटी होगी, जिसमें कि आपको एक घंटे का लंच ब्रेक रहेगा। सैलरी आपको हर महीने एक तारीख को दिया जाएगा। छुट्टी करने से पहले आपको इसकी सूचना मैनेजर को देना अनिवार्य है। नौकरी के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो देखिए नौकरी के लिए आपके पास जो डॉक्यूमेंट चाहिए वो है आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी, बैंक में अकाउंट होना चाहिए, चार पासपोर्ट साइज फ़ोटो, उम्र अठारह से चालीस के वर्ष बीच, और अगर आपके पास कोई काम करने का एक्सपीरियंस है किसी भी पोस्ट पर तो वो अगर आप लगाते हैं तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। और साथ ही एजुकेशनल सर्टिफिकेट। अब बात करते हैं कि कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर महिला और पुरुष दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, आपको अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अपना नाम, एक्सपीरियंस है किसी काम करने का, वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इंटर कर दीजिए। किस सिटी में आप जॉब करना चाहते हैं और किस स्टेट में करना चाहते हैं वो आप जो है उस फॉर्म में इंटर कर दीजिएगा। अगर आपके लिए सूटेबल जॉब होगा तो आपको बताया जाएगा और वहाँ पर जाकर आपको इंटरव्यू देना है और आपको जॉब मिल जाएगी। लेकिन अपनी सुरक्षा का ज़रूर ध्यान रखें। अगर आप एक लड़की है तो आप अपनी सुरक्षा का ध्यान रखें। बहुत सारे ऐसे फर्जी लोग भी कॉल कर देते हैं और यहाँ से अगर हमारे तरफ से कोई कॉल किया जाता है तो आपको पैसा वगैरह नहीं लगता है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगता, ठीक है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, पैसा वगैरह कभी नहीं दीजिए। किसी तरह का कोई ओटीपी वगैरह मांगता है तो वो जानकारी नहीं देना है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।